क्वेश्चन है calculate the amount and compound interest on rupees ten thousand for one year at eight percent per annum compounded half yearly. ठीक है, ये जो क्वेश्चन है क्लास एट के मैथ्स का, एनसीईआरटी मैथ्स का, exercise 8.3 का question number 1 का ई नंबर क्वेश्चन है। इसके पहले ए बी सी डी हम लोग कर चुके हैं पिछले वीडियो में, वो आप जाके देख सकते हैं अगर नहीं देखे हैं तो। तो यहाँ पर दिया है कि टेन थाउजेंड रुपीज़ है principal amount, one year time दिया है और eight percent per annum compounded half yearly है। तो इसका अमाउंट हमको फाइंड करना है और compound interest जो है इसका फाइंड करना है हमको इस क्वेश्चन में। कैसे फाइंड करेंगे ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर हमको गिवन क्या है वो पहले लिखेंगे। यहाँ पर गिवन है प्रिंसिपल अमाउंट, लिखेंगे principal equal to rupees ten thousand. Ten thousand rupees हो गया प्रिंसिपल अमाउंट। और टाइम यहाँ पर गिवन है, टाइम यहाँ पर गिवन है कितना, एट परसेंट पर एनम। ठीक है, सॉरी टाइम जो है यहाँ पर दिया हुआ है वन ईयर, टाइम दिया है वन ईयर, तो टाइम लिख देंगे वन ईयर। और चूंकि यहाँ पर लिखा हुआ कंपाउंडेड हाफ ईयरली, तो टाइम जो होता है ना उसको टू से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, हाफ ईयरली रहता है तो यहाँ पर वन इंटू टू हो जाएगा टू हाफ ईयर। ठीक है, टू हाफ ईयर हो जाएगा यहाँ पर टाइम। तो टाइम हो गया यहाँ पर टू हाफ ईयर और प्रिंसिपल अमाउंट हो गया टेन थाउजेंड। और यहाँ पर दिया हुआ रेट जो दिया हुआ है वो रेट दिया हुआ है एट परसेंट, और चूंकि रेट एट परसेंट है और यहाँ पे कंपाउंडेड हाफ ईयरली बोला है तो रेट को भी डिवाइड कर दिया जाता है टू से, मतलब एट बाई टू हो जाएगा, इक्वल टू आ जाएगा फोर परसेंट। ठीक है, तो रेट पता चल गया फोर परसेंट, टाइम पता चल गया टू हाफ ईयर और प्रिंसिपल अमाउंट है टेन थाउजेंड रुपीज़। तो यहाँ से हम लोग इसका अमाउंट जो है फाइंड कर सकते हैं। अमाउंट का फॉर्मूला होता है P into one plus R by hundred का पावर एन। ठीक है, इस फॉर्मूला पे पुट कर देते हैं तो पी का जो वैल्यू है वो प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पर गिवन है टेन थाउजेंड, तो इसके जगह पे लिख देंगे ten thousand into one plus rate जो है वो भी गिवन यहाँ पर फोर परसेंट, तो हो जाएगा फोर बाई हंड्रेड। ठीक है, हंड्रेड और पावर हो जाएगा यहाँ पर एन, एन का मतलब यहाँ पर कितना है टाइम, टू हाफ ईयर्स है, तो यहाँ पर एन हो जाएगा टू। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर देते हैं। यहाँ पर हो गया टेन थाउजेंड इंटू, इसको सॉल्व कर लेंगे तो नीचे आ जाएगा वन हंड्रेड, ऊपर में आ जाएगा वन हंड्रेड फोर, ठीक है, पावर टू। इसको सॉल्व करेंगे तो ये कट हो जा रहा है, यहाँ पर लिखेंगे टेन थाउजेंड और ये कट हो जाएगा वन हंड्रेड फोर और हंड्रेड जो है कट हो जाएगा फोर से, फोर से कट हो जाएगा ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स, फोर से कट हो जाएगा ये ट्वेंटी सिक्स टाइम्स, तो यहाँ पर आ जाएगा twenty six by twenty five का पावर टू। ठीक है, इसके आगे सॉल्व करते हैं इधर, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन थाउजेंड Equal to ten thousand into यहाँ पर पावर दो लिखा हुआ twenty six by twenty five का तो दो बार लिखना पड़ेगा यहाँ पे twenty six by twenty five into twenty six by twenty five ठीक है ट्वेंटी फाइव से कट हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से ये कैंसिल हो रहा है ट्वेंटी फाइव फोर से हंड्रेड और ये double zero four hundred times में। फोर हंड्रेड भी ट्वेंटी फाइव से कट हो जाएगा ट्वेंटी फाइव से फोर हंड्रेड कट हो जाएगा कितने बार में? चार चौके सोलह सिक्सटीन टाइम्स में। तो यहाँ पर आ गया कितना? Sixteen into twenty six into twenty six. Multiply कर देते हैं कितना आता है? Sixteen into twenty six into twenty six. यहाँ पर आ गया है, मल्टीप्लाई करके आ गया यहाँ पर ten thousand eight hundred sixteen. ठीक है, इतना रुपीज़ आ गया मल्टीप्लाई करके। तो ये जो आया है वो आ गया हमारा अमाउंट। तो देयरफॉर नीचे लिख देंगे देयरफॉर अमाउंट अमाउंट फाइंड हुआ है, ठीक है। तो अमाउंट इक्वल टू कितना हो गया? Ten thousand eight hundred sixteen rupees हो गया अमाउंट। और यहाँ पे सी आई भी फाइंड करने के लिए बोला गया था, तो सी आई का फॉर्मूला होता है compound interest का अमाउंट माइनस प्रिंसिपल अमाउंट। तो अमाउंट यहाँ पर आ गया ten thousand eight hundred sixteen और उनसे माइनस कर देते हैं टेन थाउजेंड प्रिंसिपल अमाउंट को, ठीक है। तो माइनस करके कितना आ गया? एट हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़। तो रुपीज़ एट हंड्रेड सिक्सटीन जो है ये हो गया compound interest और ten thousand eight hundred sixteen जो है ये हो गया अमाउंट, ठीक है। तो यही दोनों हो जाएगा इसका आंसर। इस तरीके से पूरे क्वेश्चन को हमने question number वन का ए बी सी डी और ई इस लास्ट वीडियो में पूरा सॉल्व कर लिया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.